हेलो स्टूडेंट्स, सो आज के इस वीडियो में अपन बात कर रहे होंगे Top 10 private college की round 1 की cut off की, ठीक है। आप सभी लोगों को पता है कि ऑफिशियल डेटा आ चुका है round 1 cut off का। I think बहुत सारे लोगों ने चेक भी कर लिया होगा, जो भी कॉलेज उनको अलॉट हुआ है फर्स्ट राउंड का cut off चेक कर लिया होगा उस कॉलेज का, क्योंकि उससे वो एक्सपेक्टेशन भी लगा पाएंगे कि हाँ कितना तक इंक्रीज हो सकता है राउंड 2 में, ठीक है। So I request all of you कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं, सभी कॉलेज का cut off round 1 का रिलीज हो चुका है, आप जाके देख ले, ठीक है। मैं इस वीडियो में सभी कॉलेजेस का तो आपको पता है पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए Top 10 private college का मैं cut off आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, साथ में मैं लास्ट ईयर से भी कंपेयर कर दूंगा और साथ में मैं आपको राउंड 2 का Expected cut off भी आपको इसमें समझा दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप पहली बार चैनल पे आओगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो एंड तक देखना पसंद है तो प्लीज एक लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं जी वीडियो को। सो, ये अपना Telegram channel होगा, आप जाके Telegram channel ज्वाइन हो जाना, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, because सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मैं यहीं पे अपडेट कर देता हूं, ठीक है। तो Telegram channel जाके ज्वाइन हो जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। साथ में जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, प्लेलिस्ट हैं, सभी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं, तो एक बार please it's my request to all of you कि प्लीज एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आईआईएम कोलकाता की बात कर लेते हैं, because ये अपना नंबर 1 कॉलेज है अभी भी प्राइवेट कॉलेज में वेस्ट बंगाल का। इसका नेक्स्ट वीडियो मैं गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर भी करने वाला हूं, ठीक है। तो बिल्कुल आप चिंता ना करना कि सर ये तो केवल प्राइवेट कॉलेज की बात कर रहे हो, गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर भी Top 10 गवर्नमेंट कॉलेज का round 1 का cut off भी कल ही वीडियो में अपलोड कर दूंगा, ठीक है। चलिए I hope कि आपको ये विजिबल हो रहा होगा। सो, देखना इसमें स्टूडेंट ये भी कंफ्यूज थे कि सर आईआईएम में मिलेगा कि यूईएम में, क्योंकि स्लैश करके दे दिया था ना। तो अगर बात करें कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की तो 3287 पे क्लोज हो गया। थोड़ा सा लेंदी वीडियो होगा क्योंकि मैं एक एक cut off को आपको एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से, ठीक है। सो 3.2 गया, तो अगर मान के चलो मैं ऐसे कॉलेजेस में बात कर देता हूं जो टॉप के 1 2 3 पोजीशन पे आते हैं, उनका cut off ज्यादा इंक्रीज देखने के लिए नहीं मिलेगा, फिर भी आप 1000 रैंक तक एक्सपेक्ट कर सकते हो। मतलब अगर आपका रैंक 4000 के करीब है ना, तो आपको राउंड 2 में सीएसई मिलने का चांस है आईआईएम में, ठीक है। कंप्यूटर साइंस टेक्नोलॉजी की बात करें, ये आपको यूईएम में मिल रहा होगा, ठीक। इसकी cut off आप देख सकते हो 11,422, मतलब अगर 15,000 तक है तो I hope आपको राउंड 2 में मिल जाएगा। IT की बात करें तो 4873, ये भी आपको आईआईएम में मिलेगा। अगर आपका रैंक 6K के अराउंड है ना, 6K के अराउंड, तो आपको IT मिल जाएगा, ठीक है। बाकी सब आप cut off यहाँ पे देख सकते हो वीडियो पॉज करके। आईआईएम में जो cut off का राइज देखने को मिलेगा, सॉरी जो इंक्रीज देखने के लिए मिलेगा, that is आपका 1000 रैंक मान सकते हो कि इतना तो जरूर डाउन करेगा cut off, ठीक है। 1000 रैंक राउंड 2 में जरूर ड्रॉप करेगा, because बहुत सारे स्टूडेंट ड्रॉप आउट भी लेंगे, ठीक है। मतलब document verification के लिए नहीं जाएंगे तो सीट उनका कैंसिल कर दिया जाएगा, तो राउंड 2 में 1000 रैंक का एक एक्सपेक्टेशन रख सकते हो आईआईएम के अंडर, ओके।
अब बात कर लेते हैं आपको हेरिटेज में, तो मैंने आपको पहले इन्फॉर्म किया था कि हेरिटेज का कट ऑफ थोड़ा सा आपको डिक्रीज देखने के लिए मिलेगा, मतलब थोड़ा सा राइज होगा इसका cut off. Okay, so CSC की बात करो तो देखो सिर्फ 3.6 के इसका ज्यादा कट ऑफ नहीं देखने के लिए मिलेगा। 500 रैंक आप मान सकते हो सीएसआईटी में, इससे ज्यादा चेंज देखने के लिए नहीं मिलेगा, ठीक है। सो अगर आपका कट ऑफ मान के चलो कि 4.2, 4.3 के आसपास हो तो आपको सीएससी मिल जाएगा हेरिटेज में। बाकी आईटी की बात कर लेते हैं तो आईटी आपको 4.6, तो अगर मान जाओ आपका रैंक 5.5 के आसपास है, मैं राउंड टू का यहाँ पे एक्सपेक्टेड लिख दे रहा हूं, ठीक है, इट्स एक्सपेक्टेड. अब यह गलत हो जाए प्रेडिक्शन तो ये मत बोलने लगना कि सर आपने ये बोला था बट हुआ नहीं। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि लास्ट ईयर के बेसिस पे कि इतना इंक्रीज हो सकता है, तो अगर 5.5 है तो आप सेकंड राउंड में लग कर सकते हो उम्मीद कि हाँ मुझे मिल सकता है। ओके, ईसी की बात करो तो 9K तक गया है, तो इस बार आपको मान के चलो 12K तक जाने की चांसेस है, 3K तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। बाकी आप डेटा साइंस देख सकते हो 5.1 के, बाकी सब आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। ओके, अब बात कर लेते हैं टेक्नोमेन सैटलिक की। टेक्नोमेन सैटलिक में इस बार सीएससी का कट ऑफ 4.2 देखने को मिला है, सेकेंड राउंड में ये 6K तक जा सकता है, ठीक है। ईसी की बात करूं तो 13 के मतलब मान के चलो 15 के तक आपको देखने के लिए मिलेगा सेकंड राउंड में। ओके, आईटी की बात करूं तो 8.2 के तो 10 के तक देखने के लिए मिलेगा आपको सेकंड राउंड में। तो मैं सीएसआईटी ईसी पे बेसिकली सेकंड राउंड का भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको बताते चल रहा हूं। Okay, computer science and engineering data science की बात करें तो आप देख सकते हो 10 के तो इसमें भी 2000 3000 इंक्रीज होगा, बाकी सभी में आपको 2000 से 3000 इंक्रीज देखने के लिए मिलेगा। तो आप मैं एक बार चेक कर लूं कि आपको विजिबल हो रहा है कि नहीं सही से, ठीक है। तो आप देख लो, वीडियो पॉज करके कट ऑफ चेक कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट मूव कर जाते हैं आपको हल्दिया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो इसका थोड़ा कट ऑफ ना इस बार राइज देखने के लिए मिला, स्पेशली सीएससी की बात करूं तो आपको 6K तक हुआ। ये लास्ट ईयर का ही ट्रेंड फॉलो कर रहा है, ठीक है, लास्ट ईयर का ही ट्रेंड फॉलो कर रहा है। अब मैं बात करूं तो 2021 का, 2022 का ट्रेंड फॉलो नहीं हो रहा उतना, लेकिन ये कट ऑफ देख के ना मुझे 2021 का कट ऑफ याद आ रहा है, इसी के आसपास क्लोज हुआ था राउंड वन में। तो इसका आप देख सकते हो 8K तक जाएगा, इतना ही तक, 8K से ज्यादा नहीं जाने वाला, मैक्स टू मैक्स 8.5 तक जाएगा, ठीक। ईसी की बात करूं तो 17K तक गया है, तो आई होप इसका कट ऑफ आपको 25K तक देखने के लिए मिलेगा। ओके, आईटी की बात करूं तो आईटी आपको 12K तक हुआ है एंड तो इसका कट ऑफ आपको 15 टू 16K तक देखने के लिए मिलेगा। ओके, 15 टू 16K तक राउंड टू में। डेटा साइंस की बात करूं तो 12K के अराउंड ये भी क्लोज हुआ है, तो ये भी आपको 15 से 16K तक देखने के लिए मिलेगा। बाकी एआईएमएल की बात करूं तो अराउंड 10K के अराउंड क्लोज हुआ है, तो ये भी आपको 12K तक आपको देखते हुए मिलेगा राउंड टू की एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूं। यही तो इंपॉर्टेंट है ना आपके लिए, तभी तो आप अपग्रेड करवा रहे होगे, एडमिशन ले रहे होगे, तो ये चीजें मैं आपको समझा दे रहा हूं। ओके, बाकी साइबर की बात करें तो 12 के, मैं कोर ब्रांचेस की बात नहीं कर रहा, वो आप जाके ऑफिशियल वेबसाइट पे देख लेना, नहीं तो बहुत लेंथी वीडियो हो जाएगा।
सो ये आपको 13 के तो ये भी मान सकते हो 15 टू 16 के तक जाएगा। मतलब अगर 25 के के अंडर रैंक है ना तो आप ईसी तक इस इस कॉलेज में आप ले सकते हो। ओके, नेक्स्ट कॉलेज की बात कर लेते हैं, नंबर फिफ्थ हमारे लिस्ट में नेताजी सुभाष इंजीनियरिंग कॉलेज। इसका सीएससी आपको 11 के तक गया। ओके, सो आई होप कि इसका 13 के तक जाएगा सीएससी, ठीक। बाकी ईसी की बात करते हो, बाकी सब कॉलेज में जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा ना, कट ऑफ थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा होगा, मतलब थोड़ा सा डाउन हो रहा होगा। क्यों? क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको इन्फॉर्म कर दिया था कि जोसा का counselling खत्म हो चुका है, इसलिए जो एवरेज और लोअर कॉलेज है वो लास्ट ईयर के ट्रेंड को ही थोड़ा बहुत फॉलो कर रहे होंगे, उसी के आसपास कट ऑफ क्लोज हो रहा होगा। Because जोसा counselling एंड हो जाने से बहुत सारे स्टूडेंट जेईई मेन के थ्रू एडमिशन ले चुके हैं, सो वो सभी स्टूडेंट WBJEE counselling नहीं कर रहे हैं, इसीलिए कट ऑफ इतना थोड़ा सा आपको अभी जैसे आगे बढ़ूंगा ना कॉलेजेस में थोड़ा सा आपको पीछे दिखता हुआ नजर आएगा कट ऑफ। ओके, बाकी ईसी की बात करूं तो राउंड वन में 25 के तक गया है, तो ये मान जाओ आपको 32 के तक तो जाएगा। ओके, बाकी आईटी की बात करूं तो 16 के तक गया, तो ये आपको 20 के तक या 19 के तक जाते हुए दिखेगा लास्ट ईयर का सेम टू सेम। ओके, बाकी एआईएमएल आपको 17 के तक, ये थोड़ा सा मतलब ये थोड़ा सा ऊपर गया, राइज किया, क्योंकि लास्ट ईयर 30 के तक टच हुआ था। आई होप कि इस ईयर ये 22 के से ज्यादा नहीं जा पाएगा, ठीक है, क्योंकि एआईएमएल बहुत सारे लोग नहीं सेलेक्ट किए थे लास्ट टाइम, नया ब्रांच आया था नेताजी में, इस बार लोग सेलेक्ट कर रहे हैं, इस बार स्टूडेंट इसको सेलेक्ट कर रहे हैं। ओके, बाकी सीएसबीएस आपको 32 के तक जाते हुए दिखेगा, ईसी रेंज इतना ही, ठीक है, 22 के तक गया। बात कर लेते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट कॉलेज दैट इज आपको एकेडमी ऑफ टेक्नोलॉजी। सो इसमें आपको ज्यादा ब्रांचेस है नहीं, बाकी कोर ब्रांचेस है वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता रहा। सो सीएससी की बात करूं तो 13 के है, तो ये आप मान सकते हो आपको 15 के तक जाएगा ही जाएगा। ओके, या 14 या 15 के तक, क्योंकि एओटी में ज्यादा सीट्स भी नहीं है, ज्यादा ब्रांचेस भी नहीं है, तो इसमें ज्यादा इंक्रीज देखने के लिए नहीं मिलेगा राउंड टू में, तो 14 15 आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाकी ईसी 27 के तक है, तो 32 के तक तो जाएगा ही सेकंड राउंड में। ओके, बाकी सीएसबीएस 18 के तक गया, तो ये मान जाओ 25 के तक आपको जाएगा, 5000 तो 5 से 7000 चेंज देखने के लिए मिलेगा आपको सेकंड राउंड में। ओके, नेक्स्ट कॉलेज की बात कर लेते हैं लिस्ट में, that is Narula institute of technology. I think आपको विजिबल हो रहा होगा, हाँ आपको सही से विजिबल हो रहा है। ओके, सो सीएससी की बात करें इसके तो 17 के तक क्लोज हुआ है। ओके, 17 के तक क्लोज हुआ है। बाकी बात करूं इसके ईसी की तो 35 के तक, तो सीएससी में आपको एक्सपेक्टेड बता देता हूं 20 के तक तो जाएगा ही जाएगा। ओके, आईटी की बात करूं तो 24 के, तो ये मान के चल सकते हो आपकी 28 से 30 के तक जाएगा। लास्ट ईयर से थोड़ा सा ड्रॉप हुआ, लास्ट ईयर से थोड़ा सा राइज हुआ है, सॉरी लास्ट ईयर 40 के राउंड टच कर रहा था, इस बार 30 के राउंड, क्योंकि नारूला का प्लेसमेंट ना इंप्रूव हुआ है बहुत ज्यादा, ठीक है, रिसेंट ईयर्स में। बाकी डेटा साइंस की बात करूं तो 30 के, बाकी सब आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो, ठीक है। चलिए लिस्ट में नेक्स्ट कॉलेज पे मूव करते हैं, नंबर एट का BP Poddar institute of technology. तो इसका कट ऑफ डिक्रीज इसलिए देखने के लिए मिला है क्योंकि रिसेंट ईयर में ये कॉलेज का प्लेसमेंट उतना कुछ खास रहा नहीं है, इससे बेटर आपको नारूला परफॉर्म किया, इसीलिए मैंने अपने लिस्ट में इस कॉलेज को बाद में रख दिया। और नारूला कॉलेज को आप देख रहे होगे मेरे रिसेंट के वीडियोस और आप मेरे पुराने वीडियोस अगर देख रहे होगे तो नारूला कॉलेज को मैं अपने लिस्ट में पीछे रखता था बीपी पोद्दार के बाद, बट रिसेंट एक दो साल में इस कॉलेज से ज्यादा बेटर प्लेसमेंट आपको नारूला को देखने के लिए मिला है, ठीक है। इसलिए देखो इसका कट ऑफ भी 17 के तक गया तो 20 के तक तो जाएगा ही जाएगा। रिसेंट ईयर्स में आप कट ऑफ जाके चेक करना, इसका 14 15 के तक रहता था सीएससी। बाकी ईसी की बात कर तो 35 के तक गया तो 40 के तक तो टच करेगा। बाकी आईटी की बात कर तो 23 के तक गया है तो आईटी आप मान के चलो कि 28 के तक तो जाएगा ही जाएगा। ओके, लिस्ट में नाइन्थ नंबर के कॉलेज की बात कर लेते हैं, S T Thomas college of engineering. इसका भी कॉलेज, इसका भी कट ऑफ ड्रॉप देखने के लिए मिला है, दैट इज आपको थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, 17 के तक आपको सीएससी। आईसी की बात करें तो 31 को, तो सेम आपको यहाँ पे बीबी पोद्दार इंस्टीट्यूट जैसा ही कट ऑफ इसका भी है, सेम टू सेम। आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। लिस्ट में टेंथ नंबर और अपने कॉलेज लिस्ट का लास्ट पे बात कर लेते हैं, आपको Meghnan Shah institute of technology MSIT के नाम से आप सभी लोग जानते होंगे इसे, ठीक है। चले तो इसकी बात कर लेते हो तो इसकी सीएससी 20 के अराउंड क्लोज हुई है, तो मान के चलो आपकी सेकंड राउंड तक ना 23 से 24 के तक टच करेगा। ओके, ईसी की बात करो तो 38 के 45 के तक तो या 50 के तक भी आप बोल सकते हो जाएगा ही जाएगा। ओके, आईटी की बात करो तो 26 के मतलब 30 से 32 के तक जाएगा इसका आईटी। बाकी सब आप वीडियो पॉज करके देख लेना, ठीक है। चले, सो आई थिंक आपको सभी कट ऑफ अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया मैंने, आप आई होप कि आप सभी लोगों को समझ में आओगा। राउंड टू का Expected cut off भी मैंने आपको समझा लिया, तो आप इस बेसिस पे डिसाइड कर लो कि हाँ मुझे मिल सकता है कॉलेज या नहीं मिल सकता, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने किसी का Expected थर्टी के बोला, अगर आपका फोर्टी के रैंक है तो आप मान के चलो नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके आसपास हो एक दो हजार रैंक के आसपास, तो आई होप कि आपको मिल जाना चाहिए वो कॉलेज और ब्रांच, ठीक है। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दो अपडेट है कि जो भी स्टूडेंट को direct admission चाहिए इन सभी कॉलेज में मैनेजमेंट कोटा के थ्रू, तो स्क्रीन पे एक नंबर विजिबल हो रहा है, वहां पर मैं कॉल कर लेना। बाकी आप Telegram channel जाके ज्वाइन हो जाना, वहां सभी अपडेट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और दूसरा अपडेट है कि जिस भी स्टूडेंट को MOP UP ROUND के लिए counselling कराना है हम लोग के थ्रू, नीचे Google form फिल कर लेना, प्राइस मैंने कम कर दिया है फिर से, दैट इज आपको 199, आप नीचे जाके फिल कर लेना, 199 प्राइस है। हम लोगों के द्वारा प्रॉपर counselling करा सकते हो अगर आपने गलती कर रखी है चॉइस फिलिंग में तो, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों का धन्यवाद। कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट कर देना, ठीक है। चलिए thank you all of you.